नमस्कार किसान साथियों, आज हम भारत ही नहीं दुनिया के सबसे सस्ते ट्रैक्टर से जुड़ी लेटेस्ट जानकारी लेके आए हैं। अभी स्वराज ने भारत के चार राज्यों में कोड को लॉन्च किया था, जिनमें गुजरात, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना ये शामिल थे। अभी लेटेस्ट जो है पूरे भारत में इसे लॉन्च करने की अभी जो है ट्रायल चल रहा है, क्योंकि इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड रही, हर जगह इसको लाइक किया गया, पसंद किया गया। तो आज की वीडियो में हम जो नए किसान साथी जुड़े हैं उनको थोड़ा सा कोड के बारे में जानकारी दे देते हैं। कोड एक ट्रैक्टर और टिलर के बीच का एक मशीन बनाया गया है जो चार टायर से चलता है। लुक बिल्कुल बाइक के जैसा है। इससे आप रिपर भी चला सकते हैं, रोटावेटर भी चला सकते हैं और हाइट ऊंची करके जो है बड़े फाले वाला, जो इसको हम त्रिफाला बोलते हैं या कल्टीवेटर बोलते हैं, वो आप इससे चला सकते हैं। तो ये सभी फंक्शन एक सिंगल मशीन में इंप्लीमेंट करके इसे लॉन्च किया गया। अब बात करते हैं इसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन क्या है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इंजन की। तो इसमें इंजन लगा है होंडा का G X three ninety single cylinder four stroke engine है। RPM छत्तीस सौ के देता है, पावर ग्यारह पॉइंट एक HP की इसमें पावर, और जो ये इंजन जो है पेट्रोल में है। एक घंटे में अलग-अलग मशीनों के साथ सवा लीटर से डेढ़ लीटर तक तेल कंजम्पशन करता है। लिफ्ट कैपेसिटी की बात करें तो 220 किलोग्राम की लिफ्ट कैपेसिटी है। फ्रंट टायर की बात करें तो चार बाई नौ का अपोलो के टायर, अच्छी क्वालिटी के टायर हैं, और पिछला जो रियर टायर है वो छः बाई चौदह का जो है पिछला टायर है। बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी दी गई है। और इसका फ्रंट जो एक्सल की बात करें, स्टेयरिंग की बात करें तो मैं जो मैकेनिकल जो इसको बोलते हैं स्टेयरिंग वो है, इसमें हाइड्रोलिक स्टेयरिंग नहीं है। और साथ के साथ ये सेल्फ स्टार्ट है। गियर की बात करें तो six front three reverse gear है। स्पीड फ्रंट में सत्रह की और रिवर्स में छः की स्पीड आपको इसमें देखने को मिलती है। अब बात करते हैं कौन-कौन सी मशीनें इसके साथ में चलाई जा सकती हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं रोटावेटर की। तो इसमें जो रोटावेटर है तीन फीट का रोटावेटर एक थाउजेंड, एक हज़ार RPM के साथ में इसे चलाया जा सकता है। तीन फीट की चौड़ाई होने के साथ इसमें क्या बेनिफिट है कि आप इसे बागवानी में, सब्जी में या जो छोटे किसान हैं अपने खेत की निराई गुड़ाई में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस इसको देखने में मिली है। साथ में बहुत सारे किसान भाई पूछ रहे थे कि धान की पैडलिंग में इसको इस्तेमाल कर सकते हैं क्या, तो उसका भी जो किसान साथियों ने ट्रायल किया था, यूट्यूब पे हमने निकाला, ढूंढा, सर्च किया, उसके बाद आपके सामने शेयर किया है कि हाँ, इससे पैडलिंग भी की जा सकती है। दूसरा, इसमें अगर कल्टीवेटर की बात करें तो कल्टीवेटर छोटे फाले वाला, कम हाइट वाला वो भी चलाया जा सकता है, जिसमें पांच फाले होते हैं। दूसरा, चाहे मिट्टी सॉफ्ट है, गीली है, हार्ड है, थोड़ी अगर पथरीली कंकरीली भी है तो उसमें भी इससे जो है अच्छे से निराई गुड़ाई की जा सकती है। महाराष्ट्र, आंध्रा, ये क्षेत्र ऐसे हैं जहाँ मिट्टी के अंदर छोटे कंकर होते हैं, वहाँ पे भी इसकी काफ़ी परफॉर्मेंस अच्छी देखने को मिली है। अब बात करते हैं इसकी हाइट बढ़ा के जो इससे कल्टीवेटर चलाते हैं उसकी कैसी परफॉर्मेंस, वो भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिली है। इसके साथ में रिपर की बात करें तो रिपर की अटैचमेंट भी बहुत बेहतरीन रहती है, क्योंकि इसे 180 डिग्री घुमाया जा सकता है, तो जो इसका पीछे का हिस्सा है वो फ्रंट का हिस्सा बन जाता है और किसान आसानी से रिपिंग का काम इससे ले सकता है। उसके बाद इसके खींचने की क्षमता कितनी है, तो ट्रॉली वगैरह के साथ अच्छा लोड डाल के इससे आसानी से आप अपने खेत की छोटी मोटी ज़रूरतें पूरी कर सकते हैं। तो ये थे पूरे लगभग जो अटैचमेंट ज़्यादातर किसान भाई इस्तेमाल करते हैं, उनका ट्रायल भी बताया हमने आपको और उनके बेनिफिट भी बताए कि इसके साथ में लेने से क्या बेनिफिट है। अब बहुत सारे किसान भाई कई दिनों से हमारे जो अन्य वीडियो पहले हमने डाले उसमें कमेंट डाल के पूछ रहे थे कि बाकी राज्यों में कब ये पहुंचने वाला है। तो बचे हुए जितने भी राज्य हैं लगभग पूरे भारत में, पैन इंडिया में ये नए साल के लगभग जो इसकी लॉन्च करने की तैयारी है। कहीं-कहीं जो स्टेट्स है, महाराष्ट्र में भी, पुणे में भी कई जो ट्रैक्टर के शोरूम है स्वराज के, वहाँ पे ही आना स्टार्ट भी हुआ है और अन्य राज्यों में भी इसकी जो है डिलीवरी स्टार्ट हुई है। किसान भाइयों तक जल्द ही ये पहुँच जाएगा। कीमत की बात करें तो स्टार्टिंग में 1.6 लाख सुनने को मिली थी, परंतु अभी या तो कुछ रेट बढ़ाया है या स्टार्टिंग लॉन्च के टाइम में कुछ जो है डिस्क्रिपेंसीज रही होंगी, मतलब कुछ क्लियर नहीं हुआ होगा। अभी 1.85 लाख, पौने दो लाख के लगभग इसकी कीमत है। और रोटावेटर के साथ में एक किसान भाई ने अपना इंटरव्यू दिया था तो उसका लगभग दो लाख बीस हज़ार रुपये में तीन फीट का रोटावेटर साथ में उसको ट्रैक्टर के साथ में उसकी टोटल कॉस्ट उसकी पड़ी थी। तो ये थी पूरी जानकारी ट्रैक्टर से जुड़ी। इंश्योरेंस की भी एक दो जो किसी ने वीडियो डाला है कि किसी किसी जो ट्रैक्टर के शोरूम है वहाँ पे इंश्योरेंस फैसिलिटी भी दी जा रही है, जिसमें आपको इनिशियली डाउन पेमेंट करके किस्तों के ऊपर आप वहाँ से ख़रीद सकते हैं। तो हो सकता है लगभग सभी जितने भी शोरूम हैं वहाँ पे किसान भाइयों को EMI पे भी आने वाले समय में जो है ये ट्रैक्टर मिलना शुरू हो जाए। ये ट्रैक्टर छोटे किसानों के लिए बहुत ही बेहतरीन है, चाहे पाँच से छः एकड़ के नॉर्मल साधारण खेती करने वाले किसान हैं, बागवानी करने वाले पंद्रह से बीस एकड़ के किसान, या सब्जी के जो पाँच सात एकड़ की खेती करने वाले किसान इसे आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं, अपनी छोटी मोटी ज़रूरतें पूरी कर सकते हैं। तो ये थी पूरी जानकारी स्वराज कोड से जुड़ी, जो भी अपडेट आई हमने आपसे शेयर की। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।